नमस्कार बाईयो ये देखिए वाटर रिचार्ज के लिए बोरिंग करवाई हुई है राप को गाउर मानार मानी में जो हरियाना करनाल जिले का है बेंकर बारिश हुई थी यहाँ पर और जीमिदारों की फसले डूब चुकी हैं दूर दूर तक पानी ही पानी नजर आ रहा है हमने फेस्बुक पे पहले देखा था किसी सरदार जी ने वीडियो डाल रखा था वाटर रिचार्जिंग का तो उसको देखकर हमने भी अपने खेट में वाटर रिचार्ड करने के लिए बोरिंग करवाया है ये देखिए लगबग एक मोटर के बराबर का पानी इस बोरिंग में जा रहा है अगर ये 24 गंटे ऐसे ही चलता रहता है तो हजारों लीटर पानी इकठा किया जा सकता है हमारी किसानों से यही कुजारिश है कि जो खेट नीचे हैं जहां पर पानी इकठा होता है बारिश का वहां पर ये बोरिंग करवाए जाएं और वाटर लेवल को उपर लाया जाए बीजेपी सरकार को हमने समर्थन दिया है बीजेपी सरकार भी काफी गहंता से इस चीज के पिछे पड़ी हुई है कि वाटर लेवल को बचाया जाए, किसी तरह भी बचाया जाए, ये देखिए, जो किसान भाई हैं, नरेंदर कुमार, कमबोज, इन्होंने अपने खेत में वाटर लेवल के लिए ये बोरिंग करवाया है, लगबग इस टैम धान में दो से धाई फुट पानी भरा हुआ है, धान सारा डूबा हुआ दिखाई दे रहा है, इस भाई ने पिछले साल ये बोरिंग करवाया था, पिछले साल भी लगबग इस बाई की साथ आठेकर फसल थी जो डूबी हुई थी, और इस बोरिंग की वज़ा से फसल को बचा लिया गया था, इस से वाटर लेवल भी पानी कठा होता है, महां पर बोरिंग करवाया जाए और वाटर लेवल को भी उपर ले आया जाए, ताकि किसान भाई की फसल भी बच सके, और वाटर भी उपर आ सके, सरकारों से मुआवजा मांगने की वज़ाए खुद रिचार्ज वाटर लेवल करें और वाटर उपर आएगा, इस से फसल भी बचेगी और जिमिदार की फसल खराब भी नहीं होगी, और सरकार को भी इस चीज का फायदा है, कि वाटर उपर आ रहा है, हमें सरकार से भी गुजारिश है, कि जो नीचे एरिये हैं, उनमें सरकारी पैसे की मदद से भी दो-चार बोर करवाने चाहिए, ताकि किसानों का भी फायदा हो, और सरकार का भी फायदा हो, ताकि वाटर लेवल नीचे ना जाए धन्यावाद